तो चलो इस वाले क्वेश्चन को देखो बच्चों, ये NEET 2021 में आया हुआ और ये भी एक अच्छा सा क्वेश्चन है। ये कहते हैं कि एक स्प्रिंग है stretch by five centimetre by ten newton force लगा के। देखो चलो मान लो ये कि यहाँ पर स्प्रिंग अटैच है, ये स्प्रिंग है, इसको हमने यहाँ से 10 न्यूटन का फोर्स लगा के, एक फोर्स 10 न्यूटन का लगा के हमने इसको खींचा। अब ये स्प्रिंग पाँच सेंटीमीटर, तो यहाँ से पाँच सेंटीमीटर इसमें इलोंगेशन जनरेट हो जाता है, पाँच centimetre length. The time period of oscillation of two K G block, अब कहता है टू के जी ब्लॉक का टाइम पीरियड कितना होगा, ठीक है ना, समझे। तो I hope कि क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो टाइम स्प्रिंग मास सिस्टम का जो टाइम पीरियड होता है वो ये वाला फार्मूला आपको सबको पता होगा। स्प्रिंग मास सिस्टम का time period two pi M upon K under root होता है, ठीक ना। अब यहाँ से टू पाई मास यहाँ से दिया हुआ था टू के जी, टू यहाँ से मास जो है टू के जी यहाँ से दिया हुआ, और स्प्रिंग कांस्टेंट के, तो स्प्रिंग कांस्टेंट के तुम्हें क्या करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा भाई, क्योंकि देखो यहाँ से जब तुम यहाँ से दस न्यूटन का फोर्स लगा रहे हो तो स्प्रिंग का फोर्स के एक्स इधर लगेगा, पीछे की डायरेक्शन में लगेगा के एक्स, और ये जो स्प्रिंग का फोर्स के एक्स है, के एक्स ये दस न्यूटन के बराबर होगा इक्विलिब्रियम कंडीशन में। तो यहाँ से स्प्रिंग कांस्टेंट के की अपने को कैलकुलेशन मिल जाएगा। तो अगर हम के कैलकुलेट करने में सफल हो गए तो लेट अस कैलकुलेट के, और यहाँ इस फार्मूले में, इस फार्मूले में के और एम रख दो। मास यहाँ से टू के जी था और के की वैल्यू रखोगे तो टेन और ज़ीरो पॉइंट फाइव ऊपर चला गया। अब इसको सॉल्व करोगे तो टाइम पीरियड टू पाई और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव हंड्रेड से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो ये पॉइंट्स, ये पॉइंट्स हट जाएगा, ठीक ना। अगर ये पॉइंट हट गया तो ये नीचे, या यूँ कह सकते हो कि ये पॉइंट, ये पाँच ने पाँच को काट दिया और ये ज़ीरो पॉइंट हट गया तो ये नीचे वन अपान हंड्रेड बचा और वन अपान हंड्रेड मतलब रूट से बाहर आएगा तो टेन हो जाएगा। पाई की वैल्यू रख दिए थ्री पॉइंट ट्वेंटी, इनको मल्टीप्लाई कर लिए सिक्स पॉइंट टू, तो इसे डिवाइड कर दिए तो ज़ीरो, ज़ीरो पॉइंट सिक्स फोर, मतलब ये वाला अपना सोल्यूशन सही है। अब देख लेते हैं ज़ीरो पॉइंट सिक्स टू मतलब अपने को फोर्थ ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you, bye bye, take care.